Hello students, I welcome you all to the channel of Oriental Public School जैसा कि आप सब जानते हैं, हम लोग का यहां online classes चल रहा है, कुछ series चल रहा है, class 9 का maths अप्लोट किया जा रहा है आज हम लोग देखने वाले हैं, concept of exercise 1.3, it's me, समाज सब्दर, your maths teacher, faculty maths, Oriental Public School तो आइए start करते हैं, concept of exercise 1.3, first जो concept है, यहाँ जैसे आप देख सकते हैं, सबसे पहला concept है example 5 example 5 जो है, हम लोग को help करेगा, solve करने में exercise 1.3 को इससे पहले हम लोग को, इससे पहले जो videos अप्लोट हुए थे, उसमें हम लोग देख चुके थे, exercise 1.1 का concept, solution, exercise 1.2 का concept and then solution और अभी हम लोग देख रहे है exercise 1.3 का concept, फिर इसके जुरे हुए जो videos हैं, आगे अप्लोट किये जाएंगे, तो हमारे इस channel से हम से जुरे रहे हैं, ताके further updates आप लोग को मिलता रहे हैं तो आइए start करते हैं, solution of example 5, concept of exercise 1.3 example 5 है, find decimal expansion of, find decimal expansion of, 10 upon 3, 7 upon 8, 1 upon 7, यह 3 अलग-अलग questions है, तो हम लोग क्या करेंगे, इनको अलग-अलग solve करेंगे आगे देख लेते हैं, इसका solution, सबसे पहला question देख लेते हैं, सबसे पहला question है, 10 upon 3, क्योंकि हमारा क्या है, numerator बड़ा है, denominator छोटा है, इस वज़े से direct divide कर सकते हैं, तो इस वज़े से क्या हो गया, 3 से 10 को divide करते हैं, 3 times जाता 1 remainder बचता है, और फिर, जब 1 remainder होगे, 3 से कम होग होते हैं, 3.333, और चलता जारा, यह 1 remainder आता जारा, फिर 10 होगा, फिर 9 आएगा, इसी तरह से, कभी भी खतम नहीं हो रहा है, इसलिए क्या होगे, यह हमारा non-terminating and repeating होगे, तो decimal expansion of 10 upon 3 is equal to 3.333 and dot dot dot, second number देख लेते हैं, second number है 7 upon 8, अब देख सकते है, numerator छोटा है, denominator बड़ा है, अब क्या करने की ज़रुत है, सबसे पहले point आएगा, ताकि हम क्या कर सके, denominator को, numerator से छोटा कर सके, तो आएए देख लेते हैं, इसका solution, 8 से जब 7 को divide करते हैं, तो सबसे पहले हमने point लिया, point लेके 7 को 70 बनाया, फिर further क्या हो गया, 70 जब बन गया, 8 8 जा, 64, 64, 70 से 64 की यहाद कितना बचा, 6 बचा, और 6 क्योंकि 8 से छोटा है, इसलिए फिर यह जो point था, इसके पदले एक 0 आया, 60 हो गया, जब 8 से 60 को divide करेंगे, तो 60 हमारे पास number है, 60 को जब divide करेंगे, 8 से कितने times आएगा, 7 times, जो 60 यह उससे कम हो जाए, 56, 8 7 जा 56, बचा 4 remainder, और 4 remainder बचने के बचने 7 upon 8 का decimal expansion क्या हो गया, 0.87 and 5, और number 3 जो है हमारा, number 3 है, 1 upon 7, 1 upon 7 को जब divide करते है, numerator छोटा है, इसलिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले point लेना पड़ेगा, point लेके हमने क्या किया, जो numerator था, इसको point लेने के बाद क्या किया, 10 बनी गया, 10 जब बना 7 बन जा, 7 remainder 3 बचा, य जब 0 आया, तो 7, क्या है, 30 है, 7, 4 times जाएगा, 28 remainder 2, 20 है, 20 से 7 कितना times जाएगा, 2 times, 14 remainder 6, तो फिर आप कितनी बार जाएगा, 7, 8 जा, 56, 7, 8 जा 56 जो हो गया, इस तरह देख लेते हैं, 7, 5 जा क्या हो जाएगा, 7, 5, 0, 35 क्योंकि 4 remainder बच गया था, यहाँ पे, उसके बाद फर 5 remainder बच गया, 5 remainder बच गया, तो फिर क्या हो गया, यहाँ पे 7, 7 जा 49, फिर से देख सकते हैं, यह 1 आगया, क्योंकि हमारा numerator था 1 आगया, repeat होना फिर start हो रहा, इसलिए, जितने सारे number से, अगर हमारा क्या हो गया, 1st number फिर से repeat हो गया, 1st number फिर से repeat हो गया, तो कह सकते हैं, कि यह जो हमारे क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, यह क्या है, फिर से repeat होगा, यानि कि यह 142857 पे recurring, that is, reoccurring हो गया, यह था solution of example 5, आगे देख लेते हैं हम लोग, कुछ और examples, that is, example 6, 7, and example 6, देख लेते हैं हम लोग, example 6 में कह रहा है, so that 3.142678 is a rational number, यह हम लोग को prove करना है, कि यह एक rational number है, हम लोग जानते हैं, कि जो भी number जिसको P upon Q के form में दिखा सकते हैं, जहां जो Q है, नीचे वाला term 0 नहीं होना चाहिए, वो एक rational number होता है, तो इसका solution देख लेते हैं, इस 0.142678, अब नीचे देखिए, क्या होता है, जब भी number decimal में होता है, उसका decimal point को हम लोग क्या करते हैं, इसको remove कर रहे हैं, इस point के बदले, एक one लिखा जाता है, उसके बाद terms गिनते हैं, देखें, कितने number से, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो क्या करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह हमारे कितने ह तो इसको हमने इस तरह लिख दिया, अब देखें, P upon Q के form में आ गया, क्या हो गया, P upon Q के form में आ गया, देखें, Q 0 है क्या, नहीं है, तो यह क्या हो जागा, hence, इस तरह कह सकते हैं, hence, 3.142678, यह इस तरह का कोई भी number जो है, हमारे पास जो दिया हो रहेगा, जो क्या है, य is a rational number, यह क्या हो गया, यह example number 6 है, आगे देख लेते हैं, example number 7, example number 7 में कह रहा है, so that 0.333 and so on, is equal to, जो होता है, 0.3 reckoning can be expressed in the form of P upon Q, यानि P upon Q के form में इसको दिखाना, जहां पर Q not equal to 0, यानि इसको भी प्रूव करना है, कि एक हमारे rational number है, यह देख लेते हैं, यह जो given number है, यह given number हमारा यह है, तो इसको हम लोग सबसे पहले जो given number रहता है, उसको हम लोग क्या मानते हैं, x मान लेते हैं, let x is equal to 0.333 and dot dot dot, इसको मान लेते हैं, equation number 1, अब एक चीज यहां गौर करने की जुरूरत है, देखेंगे, कि 0. circuit के ऊपर कितने numbers के ऊपर रह कहरेंगे, कितना number है हमारे repeat होा, only 1 number, जब 1 number repeat होगा, तो हमको यहां दोनों side में क्या करना है, multiplying by 10 करना है, अगर 2 numbers यह revis होता है, तो multiplying by 100 करते हैं, 3 numbers repeat होता है, तो यह удивvalues by 1000 करते हैं, याद रखेगा, यहाँ एक नंबर रपीट हो रहा है, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगा, only multiplying by 10, तो multiplying by 10 in both sides, दोनों साइड में क्या करते हैं, multiplying by 10 कर लेते हैं, तो देखें, यहाँ 10x हो जाएगा, 10x is equal to 10 into 0.333 यह हो गया, अब देखें, यहाँ से क्या करेंगे, तो दोनों को multiply करेंगे, तो this implies 10 of x is equal to, देखें, यह 10 multiply हो रहा है, तो यह point जो हमारे क्या हो जाएगा, एक राई जाएगा, यहाँ 3.333 देखें, यहाँ से क्या करेंगे, जो 0.3 is call-up करेंगे, क्यों, क्योंकि यह x का रहा है, तो यह हो जाएगा, this implies 10 of x is equal to 3 plus x, कहाँ से आया, from equation number, from equation number 1 से आया, तो इस तरह हम लोग कह सकते हैं, क्योंकि यह x इस पार आजाएगा, यह similar terms को एक तरह हम लोग रख सकते हैं, तो यह x को अगर इस पार करते हैं, this implies 10 of x minus x is equal to 3, और आगे कह सकते हैं, this implies 9 of x is equal to 3, और इसी तरह हो जाएगा, this implies x is equal to, क्या हो जाएगा, 3 upon 9, देखें, x को अगर ने क्या माना था, 0.33, और 0.33 क्या हो गया, this implies इसको लिख सकते हैं, x is equal to 3 upon 9, तो इसी को हम लोग लिख सकते हैं, this implies x का विलो क्या था, 0.33, यहाँ, तो this implies हो जाएगा, 0.3 recurring is equal to 3 upon 9, देखें, यह क्या हो गया, p upon q के form मे आगया, जहां q, 0 नहीं है, तो यह हो जाएगा, answer, यहाँ, कह सकते है, approved, क्योंकि so that था, आगे देख लेते हैं, example number 8, इसमें थोड़ा सा changing किया गया, जैसे 0.13 था, तो यहाँ पे क्या किया गया, एक तो 2 term साथ साथ लिया गया है, उसके इलावा, जो 0 था, 0 के जगा, कोई number replace किया गया, that is 1, तो आइए, देख लेते हैं, इसका solution कैसे हो जाएगा, so that 1.272727, देखें, कितने number repeat हो रहा है, यहाँ पे 2 term repeat हो रहा है, तो 2 term अगर repeat हो रहा है, तो इसी हिसाब से हम लोगो क्या करने की जुरूरत है, multiply करने की जुरूरत है, इससे पिछला problem में भी बताय गया था, कि जब 2 term रहेगा, तो किसी साब से हम लोगो multiply करना है, या solution करना है, सबसे पहले जो rule है, उसको let मान लेते है, let, जो given number है, उसको x मानते है, let x is equal to 1.272727 and so on, इसको हम लोगो क्या मानते है, equation number 1, इसको equation 1 मान लेते हैं, आप देखें, कहा गया था, कि जब point के बाद एक term हो तो 10 से, तो 2 term हो तो कितने है, 100 से multiply, multiplying by 100 in both sides, तो उन्हों साइड में क्या करना है, 100 से multiply करना है, यह हो जाएगा, this implies 100 of x is equal to 100 into 1.2727 and so on, यह हो जाएगा 100 है, तो देखें, यह point जो है, यह दो डिजिट क्या हो जाएगा, right चले जाएगा, तो this implies हो जाएगा, 100 का 100 x जाएगा, this implies 100 of x is equal to 127.27 that is 2727 and so on, point के बाद हम लोग कभी 27 नहीं बोलेंगे, इसको 27 ही बोलेंगे, अब देखें, इसको क्या करना है, x के term में अलग करना है, तो x का value क्या है, 1.2727, तो यहां से 1.2727 हम लोग को अलग करना है, तो देखेंगे, यहां 1.27 अलग करेंगे, तो यह 126 साइड हो जाएगा, तो इसको हम लोग further लिख सकते हैं, this implies 100 of x is equal to 126 plus, यहां 127 क्यों नहीं किया है, क्यों को 1 हम लोग को साथ में लेंगे, इसलिए 1.2727 and so on, तो अब देखेंगे, यह हमारा क्या आगया, x का value आगया, जैसा तो by using equation 1 या from लिख सकते हैं, यहां पर from equation 1, equation 1 को हमने use किया, तो this implies हो जाएगा, फिर से क्या हो जाएगा, यहां 100 of x minus of x is equal to 126, यह जो 100 x minus x होगा 99 x, इसको हम लोग लिख सकते हैं, this implies 99 x is equal to 126, और इसको हम लोग लिख सकते हैं, this implies x is equal to, this implies x is equal to 126 upon 99, देखे, यह q 0 आया, नहीं आया, तो इसको लिख सकते हैं, this implies, number क्या था, 1.27 recurring can be represent in the form of p upon q, और p upon q का जो value आया, 126 upon, 126 upon 99, यह हो गया, it can be represent in the form of p upon q, तो यह था solution, example number 8 का, अगले question है, example number 9, इसमें कह रहा है, so that 0.23535, that is, यहां only 3535 repeat हो रहा है, 2 repeat नहीं हो रहा है, तो इसलिए 0.235 उपर रेकरिंग, यह जो 2 number है, इस पर कोई भी रेकरिंग नहीं है, तो देखे, रेकरिंग कितने number पे है, दो number पे, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, as per rule, 100 से multiply करें है, तो सबसे पहले x माल लेते हैं, let, x is equal to 0.235, 235, 235, and dot dot dot, only क्या हो रहा है, 35 repeat हो रहा है, इसको माल लेते हैं, equation number 1, अब आगे देख लेते हैं हम लोग, क्या करना है, multiplying by 100, क्यों 100 से multiply, क्योंकि दो ही number के उपर रैकरिंग है, तो 100 से multiply करने के जरूत पर है, तो this implies क्या हो जाएगा, 100 of x is equal to 100 multiplied by 0.235, 35 and dot dot dot, यहां 100 है, यह point, 2 digit क्या हो जाएगा, इधर भाग जाएगा, right, this implies 100 of x is equal to 23.535, 35 and so on, अब यहां से हमको क्या करना है, x का value अलग करने के जरूत पर देखे, x का value क्या है, 0.23535, तो देखे, यहां पर 3535 तो मिल रहा है, लेकिन यहां से हमको 2 निकालना है, 0.2, तो इसको क्या करेंगा, यहां से 0.2 निकालना है, तो कितना यहां पर ज्यादा हो रहा है, 0.3 ज्यादा हो रहा है, यहां पर 0.3 ज्यादा हो रहा है, इसलिए क्या क्या करने, यह 23 के साथ यह लिख लेंगे इदर और प्लस में लिख देंगे 0.2 यहां से 3 क्योंकि यहां आ गया 2 बज गया 3 5 3 5 and so on अब यहां पर हम लोग 3 क्यों रिमूव के यह क्यों कि हम लोग को यहां पर 5 by 5 में से 2 ही चाहिए था इसलिए 3 हम लोग ने इदर रिमूव कर लिया इदर side कर लिया this implies हो जाएगा 100 of x is equal to 23.3 और प्लस यह जो हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा x अब इस x को क्या करना है लेप में लेना है तो this implies 100 of x minus x is equal to 23.3 अब इसको पॉइंट को रिमूव करेंगे तो नीचे 10 आ जाएगा यह हो जाएगा this implies 99 of x is equal to 233 upon 10 यह 10 क्यों है इस पॉइंट के बदले पॉइंट को हमने रिमूव कर दिया अब 99 क्या हो जाएगा नीचे multiply हो जाएगा this implies x is equal to 233 upon 99 into 10 यह हो जाएगा 99 और 10 multiply में होगा यहा एक 0 हो जाएगा तो इसको लिख सकते है this implies जो number था क्या था 0.23535 is equal to 233 upon 990 यह हो गया answer यहाँ इसको कह सकते हैं क्योंकि दिखाना था P upon Q के form में यह हो गया तो यह था हमारा concept of exercise 1.3 class 9 thank you for watching और अगर आप चाहते हैं कि हमारी चैनल से जूरे रहे तो चाहें तो आप चैनल को subscribe भी कर सकते हैं अगर YouTube चैनल पर है तो